सो, दोस्तों मरना the fallen angel की पिछले पार्ट के अंदर हम सभी ने देखा था कि फाइनली वेजिटा ने अपनी अल्ट्रा इंस्टिंक्ट फॉर्म मास्टर्ड कर ली है। तो आज ये मांगा मैं उसी के आगे से कंटिन्यू करने वाला हूँ। सो टिल then video को लास्ट तक जरूर से देखना। साथ ही में वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को इंस्टाग्राम दिख रहा है तो यहाँ पर फॉलो जरूर से कर देना, क्योंकि वीडियो से रिगार्डिंग अपडेट्स वगैरह मैं यहाँ पर दे देता हूँ। तो चलो बिना किसी फर्दर डिले के अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम सभी देखते हैं मरनो और वेजिटा की फाइट से ठीक पहले ग्रैंड प्रीस्ट एंड वीस निकल जाते हैं प्लेनेट अर्थ के लिए और उन दोनों को पता चल जाता है कि फाइनली वेजिटा वर्सेस मरनो की फाइट चालू होने वाली है। उसके बाद हम सभी देखते हैं मरनो और वेजिटा की फाइट चालू हो चुकी है। मरनो अपनी उसी टेक्निक का इस्तेमाल करके एक पोर्टल बनाता है और उस पोर्टल के अंदर से अपना पंच सीधा जाकर वेजिटा को मारता है, बट वेजिटा उसे आसानी से रोक लेता है और उसी पोर्टल के अंदर से अपना खुद का एक पंच मारता है जो मरनो को काफी जोर से लगता है। हम सभी देख सकते हैं कि इस पंच का इफेक्ट इतना ज्यादा होता है कि मरनो की नाक से खून आने लगता है और मरनो भी ये देख के काफी ज्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि वेजिटा की पावर अब नेक्स्ट लेवल पहुंच चुकी है। उसके बाद हम सभी देखते हैं कि मरनो लगातार वेजिटा के ऊपर अपने अलग अलग अटैक्स और काफी सारे पोर्टल्स बना के अटैक्स लगातार करता जाता है, बट वेजिटा उन सभी अटैक से आराम से बच जाता है। एंड उसके बाद वेजिटा वापस से काफी जोर से पंच मारता है मरनो को और मरनो भी ये देख के काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। साथ ही में हम सभी देखते हैं माजिन बू और यहाँ पर अपने फ्रीजा को, जो कि वेजिटा के इस पावर को देख के काफी ज्यादा हैरान होते हैं। एंड ये सभी बोलते हैं कि फाइनली वेजिटा की पावर इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि वो एक एंजल को टक्कर दे रहा है। उसके बाद हम सभी देखते हैं वेजिटा को, जो कि कहता है कि मरनो मुझे पता है अभी भी तुम अपनी पूरी पावर नहीं दिखा रहे हो, तो अपनी पूरी पावर के साथ मेरे साथ लड़ो, नहीं तो मैं तुम्हें अभी खत्म कर दूंगा। और ये बोलते ही वेजिटा चार्ज कर देता है मरनो की तरफ अपनी फुल पावर से और वेजिटा काफी जोर की एक किक मारता है मरनो को और मरनो इस किक से काफी दूर जाके गिरता है। और यहाँ पर वो लगातार वेजिटा मरनो को मारते जाता है और मरनो कुछ बोलने का ट्राई करता है, बट वेजिटा बहुत ही जोर से मरनो का मुंह पकड़ लेता है। फिर वेजिटा लगातार मरनो को काफी बुरी तरीके से मार रहा होता है। इसका इफेक्ट पूरी अर्थ में हम सभी देख सकते हैं कि बहुत ही गंदी तरीके से पड़ रहा होता है। और यहाँ पर हम सभी देखते हैं कि मरनो की इससे काफी गंदी हालत हो जाती है और वेजिटा मरनो को एक बहुत ही बड़े गड्ढे के अंदर फेंक देता है। एंड यहाँ पर दूसरी तरफ हम सभी देखते हैं कि एक दूसरा मरनो इन सभी फाइट को देख रहा होता है एंड ये मरनो असली मरनो होता है और ये कहता है कि शाबाश वेजिटा, जल्दी से इस मरनो को मेरे लिए खत्म कर दो ताकि मेरे हाथ में बना हुआ सिंबल पूरा हो जाए और मुझे हमारी सारी की सारी पावर्स मिल जाए। और ये सब मरनो की एक चाल होती है जिससे मरनो की सारी पावर उसके पास आ जाए। और फाइनली हम सभी देखते हैं एंड उसके बाद फाइनली असली मरनो वेजिटा के सामने आता है और वेजिटा को कहता है कि शाबाश वेजिटा, जैसा मेरे को लगा था तुमने सेम वैसा ही किया है, तुम्हारी वजह से अब मेरे हाथ के बने हुए सारे सिंबल्स पूरे हो चुके हैं और फाइनली अब मैं तुम्हें अपनी रियल पावर दिखा सकता हूँ क्योंकि तुम उस लेवल तक पहुंच चुके हो जहां पर मैं तुम्हें अपनी असली पावर दिखा सकता हूँ वेजिटा, लेकिन हम यहाँ पर अर्थ में नहीं लड़ने वाले। ऐसे कहते ही मरनो एक पोर्टल बनाता है वेजिटा के ऊपर और वेजिटा उस पोर्टल से कहीं और पर चले जाता है।
और सेम टू सेम ऐसा ही होता है माजिन बू और फ्रीजा के साथ में। और हम देखते हैं कि मरनो, फ्रीजा, बू और वेजिटा अब एक अलग प्लेनेट के अंदर आते हैं। और यहाँ पर मरनो वेजिटा से कहता है कि वेजिटा, ये वही प्लेनेट है जहाँ पर मैं अपने क्लाउन बनाता हूँ और ये प्लेनेट मेरा सबसे फेवरेट प्लेनेट है और यहाँ पर हम अपनी फाइट कंटिन्यू कर सकते हैं क्योंकि इस प्लेनेट में हम कितना भी जोर से लड़े इस प्लेनेट को कुछ भी नहीं होने वाला। लेकिन यहाँ पर बू कहता है कि तुम शायद भूल चुके हो मरनो कि वेजिटा अकेला नहीं है, यहाँ पर मैं और फ्रीजा भी हैं जो तुम्हें खत्म कर देंगे वेजिटा के साथ। एंड मरनो कहता है कि ऐसा नहीं होने वाला माजिन, क्योंकि मैं तुम्हें और वेजिटा को यहाँ से बाहर भेज रहा हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ अभी के टाइम पे वेजिटा से लड़ना चाहता हूँ और तुम दोनों मेरे लेवल के भी नहीं हो। और ऐसा कहते ही मरनो उन दोनों को काफ़ी दूर भेज देता है। उसके बाद हम सभी देखते हैं कि माजिन बू अंदर आने का ट्राई करता है फाइट के बीच में, बट वहाँ पर एक इनविजिबल शील्ड होती है जो कि किसी को भी नहीं दिखाई देती। और माजिन बू ये देख के काफी ज्यादा चौंक जाता है एंड फ्रीजा भी। और बू कहता है कि आखिरकार ये कौन सी शील्ड है जो हमें दिख नहीं रही। और ये कहते ही वो दोनों अपनी सारी पावर लगा देते हैं शील्ड को तोड़ने पे, पर वो शील्ड तब भी टूटती नहीं है। उसके बाद हम सभी देखते हैं मरनो को। मरनो कहता है कि हे वेजिटा, फाइनली अब हमारी अल्टीमेट फाइट चालू होने वाली है, तो मैं तुमको बता दूं कि हम इसमें कोई भी चीटिंग नहीं करने वाले, हम सिर्फ और सिर्फ अपनी रियल पावर के साथ लड़ने वाले हैं। और वेजिटा भी इसके लिए तैयार हो जाता है और वो मरनो से कहता है कि ठीक है मरनो, जैसा तुम बोलो, लेकिन इस बार मैं तुम्हें सही में नहीं छोड़ने वाला और याद रखना तुमने जो भी किया है हमारे साथ वो तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ने वाला है। और वेजिटा ये कहते ही पावर अप करके अल्ट्रा इंस्टेंट के अंदर चले जाता है। एंड उसी की दूसरी तरफ हम आ जाते हैं उस ओल्ड जीनो के प्लेनेट के अंदर, जहां पर हम सभी देखते हैं गोकू को, जो कि काफी ज्यादा थका हुआ दिख रहा होता है और काफी ज्यादा घायल भी दिख रहा होता है, क्योंकि यहाँ का जो मरनो का क्लाउन है वो मरनो के जितना ही ज्यादा पावरफुल है। एंड यहाँ पर गोकू कहता है कि मैं चाहे कुछ भी कर लूँ कि मैं तुमको नहीं हरा पा रहा, ऐसा क्यों है। और मरनो कहता है कि गोकू तुम्हारी यही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, तुम अपने माइंड को फ्री नहीं छोड़ पा रहे हो, तुम्हें सबकी चिंता लगी हुई है, तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे से लड़ने में अगर ध्यान दोगे तभी तुम मेरे से जीत पाओगे। उसके बाद हम सभी आ जाते हैं वापस से ओरिजिनल टाइमलाइन के अंदर, जहां पर हम सभी देखते हैं कि माजिन बू और फ्रीजा उस शील्ड को तोड़ने की पूरी पूरी ट्राई करते हैं, बट वो नहीं टूटता। और तभी फ्रीजा कहता है कि तुम काफी बेवकूफ हो माजिन, तुम इस शील्ड को बार बार क्यों तोड़ने में लगे हो जब ये टूट ही नहीं रही। और फ्रीजा के यही बोलते हुए हम देखते हैं कि उस शील्ड में क्रैक आने चालू हो जाते हैं एंड यहाँ पर वो एक दूसरे की बेइज्जती करते जाते हैं। एंड यहाँ पर माजिन बू को पता चल जाता है कि आखिरकार ये शील्ड बेइज्जती करने से ही टूटती है। तो यहाँ पर वो दोनों एक दूसरे की लगातार बेइज्जती करते जाते हैं और हम सभी देखते हैं कि उस शील्ड में लगातार क्रैक्स पर क्रैक्स आते रहते हैं। और माजिन बू फ्रीजा को कहता है कि तुम गोल्डन टकले, तुम्हारे वजह से ये सब चालू हुआ है, तुम आखिरकार अपने आप को एक एम्परर कैसे कह सकते हो, तुम्हारे में तो बिल्कुल भी पावर नहीं है। तभी हम सभी देखते हैं कि उस शील्ड का एक काफी बड़ा टुकड़ा गिर जाता है। तभी यहाँ पर फ्रीजा काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है बू के ऊपर और ये दोनों ऐसे ही एक दूसरे की बेइज्जती लगातार करते रहते हैं। एंड फ्रीजा माजिन बू को कहता है कि माजिन तुम लोगों को चॉकलेट बनाते हो, पर तुमने कभी खुद सोचा है कि तुम एक पिंक कलर की बबल गम हो। और ये बोलते ही वहां पर हम देखते हैं कि शील्ड के काफी बड़े बड़े टुकड़े गिरने लग जाते हैं और ये दोनों एक दूसरे की बेइज्जती लगातार करते रहते हैं। उसके बाद वापस से हम गोकू के पास आ जाते हैं, जहां पर गोकू और मरनो अपनी फाइट के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं।
और मरनो कहता है कि गोकू कुछ भी हो जाए लेकिन तुम मेरी पोर्टल वाली टेक्निक को नहीं सीख सकते, क्योंकि तुम हमेशा ही दूसरों के बारे में सोचते हो, तुम अपने बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचते हो, जिस वजह से तुम ये टेक्निक नहीं सीख सकते। क्योंकि पहले मैं भी दूसरों के बारे में सोचता था, जब से मैंने खुद के बारे में सोचना स्टार्ट किया है तब से मैं काफ़ी सारी टेक्निक इस्तेमाल करना सीख गया हूँ। अगर तुम चाहो तो ड्रैगन बॉल का यूज़ करके इस टेक्निक को सीख सकते हो, बट तुम ऐसा करने से मेरे को पता है कि मना कर दोगे। और गोकू कहता है कि तुम सही कह रहे हो, लेकिन मैं कोई ना कोई तुमको हराने का और इस टेक्निक को इस्तेमाल करने का तरीका ढूंढ ही लूंगा मरनो। उसके बाद मरनो कहता है कि चलो गोकू, मैं तुम्हें लास्ट टाइम एक मौका देता हूँ जिससे तुम सब कुछ भी सीख सकते हो और सब कुछ खो भी सकते हो, तो तुम्हें इन दोनों में से एक को चुनना है और एक को मैं मार दूंगा। और हम देखते हैं कि मरनो ये कहते हैं पेन और विडेल को ले आता है और गोकू ये देख के काफी ज्यादा हैरान होता है। और मरनो कहता है कि गोकू तुम्हारे पास एक ही मौका है, तुम इन दोनों में से सिर्फ एक को चुन सकते हो, तो चलो अब मेरे को बताओ तुम किसको चुनना चाहते हो और किसको मरवाना। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि गोकू अब क्या करेगा, वो पेन को बचाएगा या फिर विडेल को, या फिर वो कुछ और ही करेगा? और दूसरी तरफ फाइनली एक बहुत ही बड़ी बैटल चालू हो चुकी है मरनो वर्सेस वेजिटा की, और बहुत ही जल्दी गोकू भी सारी टेक्निक सीखने वाला है। तो फाइनली दोस्तों ये मांगा बहुत ही जल्दी एंड होने वाली है, तो अब इसके पार्ट बिल्कुल भी मिस मत करना। तो आप सभी जितने इस वीडियो में लाइक करेंगे उतने ही ज्यादा जल्दी मैं इसका अगला पार्ट भी अपलोड कर दूंगा, तो मेक श्योर वीडियो को भर भर के लाइक करो। साथ ही में इंस्टाग्राम दिख रहा है यहाँ पर फॉलो कर लेना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ऐसी काफी कमाल कमाल की मांगा अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट में।